Good evening everyone, welcome to civil service study. ये तीसरा प्रश्न है यूपीपीएससी पीसीएस जो हमारी चौबीस वाली टेस्ट सीरीज़ है उसका, और हिस्ट्री हम कवर कर रहे हैं उसमें, और उसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे जहां तक हो चुका था। आज का जो टॉपिक है वो है इतिहास के प्रमुख स्रोत, पुरातात्विक, साहित्यिक तथा विदेशी विवरण, और साथ ही धार्मिक क्रांति, बौद्ध धर्म और जैन धर्म। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना दी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जब तक ये 2024 के प्रीलिम्स एग्ज़ाम तक, पीसीएस एग्ज़ाम तक सीरीज़ चलेगी, तब तक वहाँ तक पहुँच सकते हो। और 2024 का जो फुल टेस्ट सीरीज़ का टेलीग्राम पेड ग्रुप है उसकी ज्वाइनिंग स्टार्ट हो गई, आप ज्वाइन कर सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर दीजिए। तो सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव कीजिए। सूची एक में अशोक के बृहद शिलालेख हैं, सूची दो में है वर्णित विषय, जैसे कि प्रथम बृहद शिलालेख उसका, तृतीय बृहद शिलालेख, ग्यारहवां बृहद शिलालेख और तेरहवां बृहद शिलालेख। किसमें कलिंग विजय का वर्णन, किसमें धम्म नीति की व्याख्या, किसमें युक्ति रज्जुक प्रादेशिक जैसे अधिकारियों को प्रादेशिक दौरे का आदेश वो देता है किसमें, और पशु हत्या पर रोक लगाई अशोक ने किसमें। चलिए ये है इसके कूट। तो पशु हत्या पर रोक लगाई है प्रथम बृहद शिलालेख में, कलिंग विजय या कलिंग युद्ध का वर्णन अशोक के तेरहवें शिलालेख में, बहुत पूछा गया एग्जाम्स में प्रश्न ये, ठीक है। धम्म नीति की व्याख्या ग्यारहवां बृहद शिलालेख, और युक्त रज्जुक प्रादेशिक जैसे अधिकारियों को प्रादेशिक दौरे का आदेश तृतीय बृहद शिलालेख। तो इसका आंसर हो जाएगा फोर थ्री टू वन, ठीक है, सी हो जाएगा। तो देखिए ग्यारहवां बृहद शिलालेख जो है धम्म नीति की व्याख्या करता है, प्रथम बृहद शिलालेख पशु हत्या पर रोक, तृतीय बृहद शिलालेख युक्ति रज्जुक प्रादेशिक जैसे अधिकारियों को प्रादेशिक दौरे का आदेश देता है, और तेरहवां जो बृहद शिलालेख है वो कलिंग विजय, ठीक है, कलिंग युद्ध का वर्णन है उसमें, और सीरिया, मिस्र, मैसेडो मैसिडोनिया के शासकों का वर्णन है उसमें। क्लियर। देखिए ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं फाइव डबल नाइन में पूरे साल के लिए। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर टू पर। गिरनार शिलालेख के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। यह जूनागढ़ गुजरात में स्थित है। इसमें रुद्रदामन और स्कंदगुप्त के भी लेख मिलते हैं। इससे सुदर्शन झील के विषय में जानकारी मिलती है जिसका निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया था।
गिरनार बड़ा ही इंपॉर्टेंट है ये, और जूनागढ़ गुजरात में है। स्कंदगुप्त और रुद्रदामन के भी लेख इसमें मिलते हैं और इससे सुदर्शन झील के विषय में जानकारी मिलती है, जिसका निर्माण जिसका निर्माण पूछ रहा है चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया था। करेक्ट है तीनों के तीनों स्टेटमेंट, डी है इसका आंसर। तो गिरनार शिलालेख जूनागढ़ गुजरात में स्थित है, इसमें रुद्रदामन और स्कंदगुप्त के लेख भी मिलते हैं। इससे सुदर्शन झील के विषय में जानकारी मिलती है, जिसका निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया था। अच्छा, निर्माण की तो बात यह हो गई, अब जीर्णोद्धार पर भी प्रश्न बड़ा पूछते हैं। सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार जो है वो चंद्रगुप्त के समय पुष्यगुप्त, अशोक के समय तुषास्क, रुद्रदामन के समय सुविशाख और स्कंदगुप्त के समय चक्रपालित ने कराया था। इस चीज़ को भी याद रखिएगा। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है सही सुमेलित है? यह है शासक, यह है अभिलेख, मंदसौर प्रशस्ति, जूनागढ़ तथा भीतरी अभिलेख, वेलसड़ तथा मंदसौर अभिलेख, यशो धर्मन, स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त। कौन सा सही सुमेलित है? देखिए स्कंदगुप्त, जूनागढ़ तथा भीतरी अभिलेख, ये करेक्ट है। और बाकी विलसड़ तथा मंदसौर अभिलेख कुमारगुप्त है और यशोधर्मन मंदसौर है। तो पहला और जहाँ जहाँ थर्ड है उसको एलिमिनेट कर दीजिए, इसका आंसर केवल दूसरा ही होगा। तो देखिए कुमारगुप्त, विल्सन तथा मंदसौर अभिलेख, स्कंदगुप्त, जूनागढ़ तथा भीतरी अभिलेख, यशोधर्मन, मंदसौर प्रशस्ति। तो केवल दूसरा ही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। भारतीय प्राचीन प्राचीन भारत में सिक्कों से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो असत्य है? देखिए भारत में सबसे पहले स्वर्ण सिक्के जो है इंडो ग्रीक शासकों ने चलाए। रजत मुद्रा को द्रम कहा जाता था। भारतीय इतिहास में सर्वाधिक तांबे के सिक्के कुषाणों ने जारी किए और कनिष्क की मुद्रा पर केवल यूनानी, ईरानी देवताओं के नाम मिलते हैं। ये केवल किंतु परंतु वाले स्टेटमेंट अधिकतर गलत हो जाते हैं। कनिष्क की मुद्राओं पर यूनानी, ईरानी, भारतीय भी, ठीक है, इन देवताओं के अंकन जो हैं वो मिलते हैं, तो गलत है यहाँ पर डी, और यही आंसर है। देखिए कनिष्क की मुद्रा पर जो है सिर्फ ना सिर्फ यूनानी, ईरानी अपितु भारतीय और पर्शियन देवताओं का भी उल्लेख मिलता है, तो डी गलत है। बाकी कनिष्क के सिक्कों पर अग्रभाग में हवन कुंड में आहुति देते हुए राजा तथा पृष्ठ भाग में देवताओं का अंकन है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। सातवाहनों के सिक्कों के विषय में निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इनमें से कौन सा कथन जो है सातवाहनकालीन सिक्कों के विषय में असत्य स्टेटमेंट है। इनके सिक्के आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, दक्षिण पश्चिम तथा दक्षिण के विस्तृत क्षेत्र से प्राप्त हुए हैं और इनके सिक्के तांबे तथा सीसे से निर्मित थे। इन्होंने सर्वाधिक सोने के सिक्के चलाए। यज्ञश्री सातकर्णी के सिक्कों के अग्रभाग पर दो मस्तूल वाले जहाज़ों का अंकन उसकी व्यापारिक अभिरुचि का भी संकेत देता है। कौन सा इसमें इनकरेक्ट कथन है?
देखिए, सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के जो है वो गुप्तों ने चलाए थे, सातवाहनों ने नहीं, सीसे के इन्होंने चलाए थे सर्वाधिक। तो यही इनकरेक्ट स्टेटमेंट है और यही अपना आंसर है। तो सातवाहनों ने सीसे के सिक्के, तांबे के अतिरिक्त पोटीन तथा चांदी के सिक्के भी चलाए। सीसे का आयात मुख्यतः रोम से किया जाता था, ठीक है, और सर्वाधिक सोने के सिक्के चलाने का श्रेय गुप्तों को दिया जाता है, सातवाहनों को नहीं, तो सी गलत है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव कीजिए। सूची एक में वेद और दूसरे में है ब्राह्मण ग्रंथ। ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। ऐतरेय कौषीतकि ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण, पंचविश और गोपथ, इनका संबंध किससे मैच करने के लिए पूछा जाता है। देखिए, ऋग्वेद से संबंधित है ऐतरेय और कौषीतकि ब्राह्मण, यजुर्वेद में शतपथ और तैत्तिरीय ब्राह्मण, सामवेद में पंचविश और अथर्ववेद में गोपथ। तो ये ऑलरेडी सुमेलित ही है, तो वन टू थ्री वाला ऑप्शन खोज लीजिए, ए है इसका answer, one two three four. देखिए, उपरोक्त उपर्युक्त वेदों में ऋग्वेद का पुरोहित होता, यजुर्वेद का अथर्व्यु, सामवेद का उद्गता, ठीक है, और अथर्ववेद का पुरोहित ब्रह्मा कहलाता है, इसको भी याद रखिएगा। और वैदिक साहित्य में वेद के अतिरिक्त ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद शामिल हैं और इनके उच्चारण के लिए भी विशेष पुरोहित का वर्णन मिलता है। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो यहाँ कथन है, कौन सा इसमें करेक्ट होगा? वेदों के अर्थ को सरलता से समझने के लिए वेदांगों की रचना की गई। वेदांगों की संख्या चा, चार है। देखिए, वेदों की संख्या चार है, वेदांगों की संख्या तो छः है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। तो वेदों को सरलता से समझने के लिए वैदिक कर्मकांड को प्रतिपादित करने में सहयोग देने के लिए वेदांगों की रचना की गई। वेदांगों की संख्या छः है। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष, ठीक है, और इसको याद भी रखिएगा, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष। दूसरा टॉपिक यहाँ से स्टार्ट होता है, धार्मिक क्रांति यानी बौद्ध और जैन धर्म। तो इससे जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है वो ये है, बौद्ध साहित्य के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? त्रिपिटकों की रचना गौतम बुद्ध की निर्वाण प्राप्ति के पश्चात हुई। सुत्त पिटक में बुद्ध के धार्मिक विचारों तथा वचनों को संग्रहित किया गया है, वचनों को संग्रहित किया गया है। विनय पिटक में बौद्ध धर्म के नियमों का उल्लेख है और अभिधम्म में जातक कथाओं का वर्णन है अभिधम्म पिटक में। तो तीन पिटक हैं, या सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक, ठीक है, त्रिपिटक। और ये अपने आप में ही एक प्रश्न है कि किससे संबंध रखता है ये, जैन धर्म से, बौद्ध धर्म से, किससे? तो बौद्ध धर्म से। तो करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, इनकरेक्ट है।
देखिए, सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक है। त्रिपिटक में ईसा से पूर्व की शताब्दियों में भारत के सामाजिक तथा धार्मिक जीवन पर भी प्रकाश पड़ता है। ठीक है, पर्याप्त प्रकाश पड़ता है। और अभिधम्म पिटक में बौद्ध दर्शन का विवेचन है, न कि जातक कथाओं का। तो डी गलत है। जातक कथाएँ बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक के सुत्त पिटक के अंतर्गत, ठीक है, खुद कनी खुदक निकाय का दसवां भाग है। और इन कथाओं में महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानियाँ हैं जातक कथाओं में। तो जातक कथाएँ किसमें? सुत्त पिटक में। और अभिधम्म पिटक में बौद्ध दर्शन का विवेचन। 800 से 600 ईसा पूर्व का काल किस काल से जुड़ा है? ब्राह्मण काल, ब्राह्मण युग। देखिए 800 से 600 ईसा पूर्व का काल जो है ब्राह्मण काल से जुड़ा है और प्रायः सातवीं या छठी शताब्दी ईसा पूर्व का जो समय है वो शूद्र काल है। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जैन साहित्य नहीं है? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक प्रार्थना, सम्यक आचरण है। देखिए सम्यक दर्शन है, सम्यक ज्ञान है, सम्यक आचरण है, चरित्र है, सम्यक प्रार्थना नहीं है। किसी भी कार्य की सफलता जो है तीन बातों पर निर्भर करती है, श्रद्धा, ज्ञान और क्रिया। और जैन शास्त्रों में इन्हें सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र या आचरण कहते हैं। ग्यारह प्रश्न है, निम्नलिखित बौद्ध पंथों में से किसे बोधिसत्वयान भी कहा जाता है? हीनयान को, महायान को, वज्रयान को या सौत्रांतिक को? सौतांत्रिक। बताइए, बोधिसत्वयान किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है महायान को, ऑप्शन नंबर बी। तो महायान को बोधिसत्वयान या बृहतयान भी कहा जाता है। इसका अर्थ है बृहतयान गृहस्थों के लिए भी संभव है, ठीक है। और कालांतर में ये मूर्ति पूजा करने लगे और इसमें स्वर्ग की परिकल्पना भी उभर कर आई, जिसके अभिभावक अमिताभ हैं। बारहवां प्रश्न है, जैन सम्मेलन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? प्रथम सम्मेलन पाटलिपुत्र में और चतुर्थ सदी में अध्यक्ष थे स्थूलभद्र। द्वितीय सम्मेलन कर्नाटक चतुर्थ सदी में इसकी अध्यक्षता की थी भद्रबाहु ने। प्रथम सम्मेलन में जैन धर्म का विभाजन हो गया और जैन धर्म जैन सम्मेलन आगमों को सुव्यवस्थित करने के लिए आयोजित किए गए। जैन सम्मेलन आगमों को सुव्यवस्थित करने के लिए आयोजित किए गए, करेक्ट स्टेटमेंट। प्रथम सम्मेलन में जैन धर्म का विभाजन हो गया, प्रथम सम्मेलन हुआ पाटलिपुत्र में और द्वितीय सम्मेलन हुआ बल्लभी गुजरात में। बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है ये।
ठीक है, बौद्ध संगीति तो सबको पता है, लेकिन जैन सम्मेलन में अटक जाते हैं लोग। तो द्वितीय जैन सम्मेलन का आयोजन वल्लभी गुजरात में हुआ था, ना कि कर्नाटक में। और इस सम्मेलन की अध्यक्षता की थी किसने? क्षमा श्रमण ने, ना कि भद्रबाहु ने। और प्रथम सम्मेलन में भद्रबाहु के अनुयायियों ने भाग नहीं लिया। यहाँ जैन धर्म का विभाजन श्वेतांबर तथा दिगंबर में हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव करना है। सूची एक में है बौद्ध दार्शनिक और संबंधित कार्य इनसे, जैसे कि बुद्ध चरित्र के सामने अश्वघोष लिखा है, कई बार सीरीज में मैंने कराया है। असंग के सामने सर्वास्तिवाद, धर्मकीर्ति के सामने भाषा वैज्ञानिक, बुद्ध घोष के सामने विशुद्ध मग्न। पहला तो करेक्ट है, कई बार बताया। बुद्ध चरित्र के रचनाकार अश्वघोष ठीक है, ठीक है। सर्वास्तिवाद के असंग सही है। भाषा वैज्ञानिक धर्मकीर्ति और विशुद्ध मग्न बुद्ध घोष, तो वही वन टू थ्री फोर वाला स्टेटमेंट हो जाना चाहिए, एक दो तीन चार। विशुद्ध मग्न, मग्ग है मग्ग, ठीक है, मग्न नहीं है मग्ग। तो बौद्ध दार्शनिक के संबंधित कार्य बुद्ध चरित अश्वघोष की, सर्वास्तिवाद असंग, भाषा वैज्ञानिक धर्मकीर्ति और विशुद्ध मग्ग बुद्ध घोष। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर अजय निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? बिंबिसार, अजातशत्रु, प्रसेनजीत और प्रघोत आदि ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया। बौद्ध विद्वान अश्वघोष, वसुमित्र और पार्श्व कनिष्क के समकालीन थे। चीनी यात्री फाह्यान, ह्वेनसांग, संयुगमान और इत्सिंग बौद्ध धर्म से प्रभावित थे। पाल शासक बौद्ध धर्म के अंतिम महान संरक्षक थे और इन्हीं के समय तंत्रवाद का विकास हुआ। धर्मपाल ने विक्रमशिला, देवपाल ने विक्रमशिला और धर्मपाल ने नालंदा विश्वविद्यालय को संरक्षण प्रदान किया। देखिए ऊपर के तीनों करेक्ट हैं, यहाँ तक भी ये लाइन करेक्ट है, लेकिन यहाँ से गलत हो गई। देवपाल ने जो है वो नालंदा विश्वविद्यालय को संरक्षण दिया था और धर्मपाल ने विक्रमशिला को। तो धर्मपाल ने विक्रमशिला की स्थापना की थी, जबकि देवपाल ने नालंदा विश्वविद्यालय का संरक्षण। ठीक है, तो डी गलत है। ह्वेनसांग के अनुसार नालंदा में मुख्यतः महायान की शिक्षा प्रदान की जाती थी और बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। नागार्जुन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? चंद्रगुप्त के दरबारी कवि, चंद्रगुप्त के, ये चंद्रगुप्त के दरबारी थे। इनकी तुलना मार्टिन लूथर से की जाती है। ह्वेनसांग ने उन्हें संसार की चार मार्गदर्शक शक्तियों में से एक कहा है और इन्हें भारत का आइंस्टीन भी कहा जाता है। तो नागार्जुन जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य के नहीं दरबारी थे, बल्कि ये कनिष्क के दरबार में थे और प्रथम शताब्दी ईस्वी में इन्हें बौद्ध भिक्षु के तौर पर चीन भेजा गया था। इम्पोर्टेंट है, भारत का आइंस्टीन कहा जाता है इनको।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर जी, महान बौद्ध, महायान बौद्ध में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस नाम से जाना जाता है? बताइए। वज्रपाणि, पद्मपाणि, मैत्रेय या मंजूश्री। महायान बौद्ध में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और जिस नाम से जाना जाता है वो है पद्मपाणि, ऑप्शन नंबर सी। ये एंशिएंट हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट प्रश्न है सारे के सारे। तो बौद्ध दर्शन में माना गया है कि बोधिसत्वों में अवलोकितेश्वर की स्थिति महत्वपूर्ण है। यह उन लोगों ने निश्चय किया था कि वे कि वे तब तक बुद्ध नहीं बनेंगे जब तक सभी मनुष्यों को निर्वाण प्राप्त नहीं हो जाता। और वस्तुतः बौद्ध धर्म पर हिंदू धर्म का प्रभाव परिलक्षित होता है। बोधिसत्व अवलोकितेश्वर या पद्मपाणि वैदिक युगीन देवता विष्णु हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। कार्ले का विशालतम बौद्ध स्तूप, कार्ले का विशालतम स्तूप जो है वो बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय का प्रतिनिधित्व करता है? स्थाविर, हीनयान, महायान, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है हीनयान। देखिए, हीनयान अवस्था का विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्य जो है वो कार्ले में स्थित है और यह पुणे महाराष्ट्र के मावल तालुका में स्थित है। और इस पर प्रश्न कई बार बनाया मैच करने के लिए। अठारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बौद्ध और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान नहीं थी? कर्मकांडों की फलता का निषेध दोनों ने किया। वेद प्रमाण के प्रति अनास्था, प्राणियों की हिंसा का निषेध, तप और भोग की अति का परिहार। देखिए, प्राणियों के प्रति हिंसा का निषेध दोनों में, प्राणियों की हिंसा का निषेध दोनों में, वेद प्रमाण के प्रति अनास्था और कर्मकांडों की फलता का निषेध दोनों में, लेकिन पहला जो है किसी एक में है। तप और भोग की अति का परिहार, तप और भोग की अति का परिहार एवं मध्यम मार्ग का अनुसरण केवल बौद्ध धर्म में किया गया, जैन धर्म में नहीं किया गया। बाकी तीनों के तीनों लक्षण जो हैं वो करेक्ट हैं, मतलब तीनों के तीनों लक्षण दोनों में हैं। उन्नीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जैन धर्म के पाँच सिद्धांतों में शामिल नहीं है? ब्रह्मचर्य, अस्तेय, नैतिकता, अहिंसा। ठीक है, ब्रह्मचर्य है, अस्तेय है, सत्य है, अहिंसा है, नैतिकता इसमें नहीं है। तो जैन धर्म के ये पाँच सिद्धांत इंपॉर्टेंट। अहिंसा यानी जीव को चोट ना पहुंचाना, सत्य यानी झूठ ना बोलना, अस्तेय यानी चोरी ना करना, अपरिग्रह संपत्ति का संचय ना करना, और ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य मतलब सात्विक जीवन बिताना, ठीक है, भगवान का ध्यान करना, विद्या ग्रहण करना, ठीक है, और शुभ विचारों से अपने वीर का रक्षण।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। जैन व्यवस्था को दो प्रमुख संप्रदायों में विभाजित किया गया है, दिगंबर और श्वेतांबर। इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? देखिए, दिगंबर साधु जो है सफ़ेद वस्त्र धारण करते हैं और मान्यता है कि औरतें मोक्ष प्राप्त कर सकती हैं। श्वेतांबर साधु नग्नता में विश्वास करते हैं, अर्थात पुरुष भिक्षु कपड़े नहीं पहनते हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव करेंगे। देखिए, इतना ये सब कुछ सही लिखा है, इतना सब कुछ सही लिखा है, लेकिन गलतियाँ यहाँ कर दी। इसको इंटरचेंज कर दोगे तब करेक्ट होगा, वरना दोनों के दोनों गलत हैं। जो दिगंबर साधु हैं वो पूर्णतः नग्न रहते थे, ठीक है। पुरुष भिक्षु जो है वो कपड़े नहीं पहनते थे। जो श्वेतांबर हैं वो सफ़ेद वस्त्र धारण करते थे, ठीक है। तो ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर कर रखा है, तो दोनों के दोनों इनकरेक्ट हैं, इसलिए डी है इसका आंसर। देखिए, जैन व्यवस्था को दो प्रमुख संप्रदायों में विभाजित किया गया है, दिगंबर और श्वेतांबर। दिगंबर की पहले बात कर लेते हैं। तो इस संप्रदाय के साधु पूर्णतः नग्नता में विश्वास करते हैं। पुरुष साधु या भिक्षु जो है वो कपड़े नहीं पहनते हैं, जबकि महिला भिक्षु बिना सिलाई वाली सफ़ेद साड़ी पहनती है। ये सभी पांच व्रतों का पालन करते हैं। वो कौन कौन से हैं ऊपर देखिए अभी, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य। और मान्यता है कि औरतें जो हैं वो मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकती दिगंबर में। और भद्रबाहु इस संप्रदाय के प्रतिपादक थे। कौन थे? भद्रबाहु। भद्रबाहु। श्वेतांबर की बात करें तो सफ़ेद वस्त्र धारण करते थे साधु। केवल चार व्रतों का पालन करते हैं, ये एक को छोड़ देते हैं, वो है ब्रह्मचर्य, सत्य का, अहिंसा का, अस्तेय, अपरिग्रह का पालन करते हैं। और इनका विश्वास है कि महिलाएं मुक्ति प्राप्त कर सकती हैं, मोक्ष प्राप्त कर सकती हैं, ठीक है। तो श्वेतांबर की मान्यता महिलाएं मोक्ष प्राप्त कर सकती हैं और दिगंबर की मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकती। स्थूल भद्र इस संप्रदाय के प्रतिपादक थे श्वेतांबर के, और भद्रबाहु दिगंबर के। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये, इनकी प्रैक्टिस आप जो है कर लीजिएगा एक से दो बार, ठीक है। और हर दिन जो भी टेस्ट आता है उसकी एक से दो बार प्रैक्टिस कर लीजिए, और फुल टेस्ट सीरीज़ के ग्रुप से आप ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद।